हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ weight loss मील। इस मील की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें प्रोटीन्स और फाइबर काफ़ी अच्छी मात्रा में है, लेकिन इसमें कार्बोहाइड्रेट काफ़ी कम है। सो फ्रेंड्स, weight loss के लिए इस मील प्लान को आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। साथ ही साथ जिनका भी डायबिटीज़ में ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है वो भी चाहें तो इस मील को ट्राई करके देख सकते हैं, ये उनके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने में मदद करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस मील में कौन-कौन सी रेसिपीज़ को ऐड करना है। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे soya chunks की सब्ज़ी बनाई है। इसे बनाने के लिए एक बाउल में मैंने पानी लिया है, थोड़ा सा नमक ऐड करना है, इसे अच्छे से गर्म करना है। इसमें फिर मैं soya chunks ऐड की हूँ, तीन से लेकर चार उबाल आने तक कुक करना है। इसके बाद एक्सेस पानी हमें इस तरीके से निचोड़ लेना है। क्ले पॉट में मैं ketofy ए टू देसी घी थोड़ा ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा जीरा ऐड करना है, कटा हुआ प्याज ऐड करना है, अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट ऐड करके अच्छे से फ्राई करना है। अब हमें इसमें कटा हुआ टमाटर ऐड करना है, थोड़ा सा हल्दी और धनिया का पाउडर, नमक ऐड करके अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। जब टमाटर अच्छे से कुक हो जाएंगे, अब हमें इसमें जो कुक हुआ soya chunks है ये ऐड करना है, अच्छे से मिक्स करना है, थोड़ा सा पानी ऐड करना है और धनिया पत्ती ऐड करके एक सात आठ मिनट के लिए इसे हमें कुक होने के लिए छोड़ देना। अब चलिए हम बात करते हैं रोटी की। सो जैसा वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि इस पूरे मील में हमें काफ़ी कम मात्रा में कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, इस मील में मैंने गेहूं की रोटी की जगह पर ketofy keto flour से बने हुई रोटी को ऐड किया है। Ketofy keto flour जो है ये बेसिकली कीटो आटा है फ्रेंड्स, जो कि नट्स और सीड्स के पाउडर से मिलके बना हुआ है। इसमें हमें प्रोटीन्स और फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में मिलता है, साथ ही साथ ये gluten free भी है। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी कम है फ्रेंड्स, जो कि हमारे ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने में मदद करता है। साथ में ketofy keto flour के अंदर हमें कार्बोहाइड्रेट काफ़ी कम मात्रा में मिल रहा है। इसमें प्रोटीन्स और फाइबर ज़्यादा होने के कारण से बार-बार भूख लगने की शिकायत जो होती है उसे भी ये काफ़ी कम करता है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि ketofy keto flour से बेसिकली हम रोटी कैसे बनाएंगे। बहुत आसान है इसे बनाना। वन फोर्थ कप फुल मैंने यहाँ पे ketofy keto flour आटा लिया हुआ है और इसमें अभी मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। जितना हम कीटो आटा लेंगे उतना ही हमें गर्म पानी लेना है। इसे ऐड करके इसे अभी हमें अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स, करीब दस मिनट के आसपास मिक्स करना है। जब तक कि ये इस प्रकार से गोले की तरह ना बन जाए तब तक इसको अच्छे से मिक्स करना है। फिर इसे हमें ढक कर एक दस मिनट के लिए साइड में रख देना है। दस मिनट के बाद यहाँ देखेंगे तो देखिए ये आटा काफ़ी ज़्यादा नरम हो गया है। अब जैसे हम नॉर्मल रेगुलर रोटी को बेलते हैं वैसे ही इसे बेलना है। इसे बेलने में थोड़ी सी परेशानी आती है, तो मैंने क्या किया है कि जो नीचे बटर पेपर होता है ना वो रखा हुआ है और इसे मैंने बेला है फ्रेंड्स। और एक अच्छा शेप देने के लिए जो टिफ़िन बॉक्स का ढक्कन है इससे मैंने इसको एक प्रॉपर शेप दे दिया है।
और जैसे हम नॉर्मल गेहूं की रोटी को सेकते हैं, ठीक इसी प्रकार से इसे भी तवे पे ऐड करके दोनों साइड अच्छे से कुक करना है। ऊपर से आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा तेल या घी ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा ketofy ए टू देसी घी ऐड किया है फ्रेंड्स। इस रोटी की सबसे अच्छी बात यह है ना फ्रेंड्स कि जब आप इसको खाएंगे ना तो आपको लगेगा नहीं कि आप गेहूं के आटे की रोटी नहीं खा रहे। आपको स्वाद बिल्कुल वैसा लगेगा, स्वाद में कोई भी अंतर नहीं रहता है और स्वाद के साथ साथ ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है। सो आप सभी भी ketofy keto flour से बनी हुई रोटी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आपको ketofy keto flour को परचेज़ करना है तो लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। इस पूरे मील में मैंने soya chunks की सब्जी को ऐड किया है, साथ में 100 ग्राम का दही लिया है और कुकुम्बर के मैंने कुछ स्लाइसेस लिए हैं, साथ में मैंने दो छोटे keto roti को ऐड किया है। सो फ्रेंड्स, इस पूरे मील में हमें calories नियरली 305 calories मिलती हैं, प्रोटीन 18.2 ग्राम्स मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट 17.4 ग्राम है, फैट 11.6 ग्राम्स है और फाइबर की बात करूँ तो फाइबर 18.3 ग्राम्स मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, आप सभी भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और जब भी ट्राई करेंगे अपने फीडबैक्स मेरे साथ नीचे comment बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you, thank you so much. फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye, take care.